नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख आपकी 26 मई 2023 की शिक्षा सेवा चयन आयोग, जो कि उत्तर प्रदेश में नई UPTET और supertet की परीक्षा कराएगा, उसी के गठन को लेकर के एक न्यूज निकल कर आई है कि उसका जो ड्राफ्ट है वो तैयार हो गया है और उसके मुख्यालय के प्रस्ताव को लेकर के जो है यहाँ पर भेजा गया है। तो प्रयागराज में शिक्षा सेवा चयन आयोग के मुख्यालय का प्रस्ताव प्रयागराज से न्यूज है। प्राथमिक से लेकर उच्च और तकनीकी शिक्षण संस्थानों में शिक्षक भर्ती के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग गठित करने की प्रक्रिया कुछ आगे बढ़ी है और इस नए चयन आयोग के गठन की कवायद तो 2019 में ही हो गई थी और तब अधिनियम भी बन गया था, लेकिन अस्तित्व में एक्चुअल में नहीं आया था। अब शासन ने मुख्यमंत्री के निर्देश पर 2019 में बने अधिनियम में संशोधन और नए प्रावधान सहित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक का नया ड्राफ्ट जो है वो तैयार कराया है और कमेटी ने नए ड्राफ्ट में इस आयोग का जो मुख्यालय है वो प्रयागराज में बनाए जाने का प्रस्ताव जो है वो किया है, जिस पर शासन स्तर से अंतिम निर्णय लिया जाएगा। ये केवल भेज दिया गया है, निर्णय शासन स्तर से होगा। चूंकि आयोग अब तक एडेड माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक भर्ती कराने वाले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज और एडेड महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती करने वाली संस्था उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग प्रयागराज की जगह जो है वो लेगा। और कारण यही है कि वो पहले से प्रयागराज में था, तो इसलिए इसको भी प्रयागराज में रखने को सोचा गया और इसलिए प्रतियोगी भी मांग कर रहे थे कि इसका मुख्यालय ही प्रयागराज में बनाया जाए। हालांकि जब 2019 में इस आयोग के गठन के प्रयास हुए थे तब बने अधिनियम में इसका मुख्यालय प्रयागराज में बनाया जाना फाइनल भी था। अब जनवरी 2023 में जब मुख्यमंत्री ने नए चयन आयोग के गठन के निर्देश दिए तब यह स्पष्ट नहीं हुआ है कि इसका मुख्यालय कहाँ होगा। इस कारण इस पर असमंजस की स्थिति जो है वो बन गई थी। इधर 2 मई 2023 को एक आदेश में तत्कालीन अपर मुख्य सचिव उच्च शिक्षा डॉक्टर सुधीर एम बोबडे ने लिखा है कि उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, बेसिक शिक्षा, प्राविधिक शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, अल्पसंख्यक कल्याण और वक्फ विभाग में जो शिक्षक हैं, प्राचार्य हैं, प्रधानाध्यापक हैं, उन सभी के चयन आयोग अधिनियम 2019 में संशोधन का निर्णय लिया गया है। और ऐसे में इन्होंने नए गठित हो रहे चयन आयोग विधेयक का नया ड्राफ्ट तैयार करने के लिए 12 सदस्यीय कमेटी भी गठित की है, जो कि बता चुके हैं हम। कमेटी के सदस्यों की बैठक बुला करके दिशा निर्देश दिए गए। इसके बाद कमेटी ने अधिनियम 2019 में संशोधन और नए प्रावधान सहित नए विधेयक का ड्राफ्ट और वर्तमान अधिनियम और प्रस्तावित विधेयक के ड्राफ्ट का तुलनात्मक विवरण तैयार कर उच्च शिक्षा विभाग को भेज दिया है। जो पहले था और जो अब जो संशोधन हुए हैं उसका कंपैरिजन करते हुए भेज दिया गया है। बस इस पर अंतिम निर्णय शासन स्तर पर जो है लेना बाकी रह गया है। तो सारी चीजें हो गई हैं, ड्राफ्ट भी तैयार हो गया है, मुख्यालय भी प्रयागराज में लगभग डिसाइड ही है, केवल और केवल स्वीकृति मिलना तैयार बाकी रह गया है। बाकी ये चीज मैंने पहले आपको बता दी थी कि शासन के निर्देश पर जो 12 सदस्यीय कमेटी है उसी ने इस विधेयक का नया ड्राफ्ट जो है वो तैयार किया है।
तो यही आयोग जो है आपका अब आगे चलकर भर्ती जो है आपकी शिक्षक भर्ती हो चाहे UPTET की भर्ती हो, सब जो है वो कराएगा। यही था ओवरऑल अपडेट में। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।